हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू कमफुर ऐस्यो डिश्टल एंड बिजनेस प्रमोशन ट्रेनिंग यूट्यूब चैनल फ्रेंड्स, आज मैं डिसकस करने जा रहा हूँ आपके साथ हाउ टू यूज गूगल एनलेटिक्स इससे पहले मैं आपको बता चुका हूँ कि आप गूगल एनलेटिक्स को कैसे ओपन कर सकते हैं कैसे अपने वेबसाइट के लिए अपने बिजनेस के लिए आप इसे यूज कर सकते हैं तो पार्ट बन में मैंने आपको यह सारा ओबर्विव दिया था आज पार्ट टू में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जब आपने इस एनलेटिक्स को अपनी वेबसाइट पे इंप्लीमेंट कर लिया तो किस तरीके का डेटा आता है किस तरीके का इंटरफेस होता है तो आज हम more over इसके इंटरफेस की बात करने जा रहे हैं तो गूगल एनलेटिक्स का इंटरफेस जहां से आप रिपोर्टिंग करते हैं जहां से अपने आप डेटा के बारे में जानते हैं तो फ्रेंड्स मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल यू कैन लाइक माई फेस्बुक पेस कमफोर एस्यो इन इंडिया और आप मुझे ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं मेरी वेबसाइट है www.com4seo.com आप इसे बिजिट कर सकते हैं यहाँ पर भी आपको Google Analytics से रेलेटेड हम क्या कवर करने जा रहे हैं क्या-क्या पॉइंट्स होंगे इस ट्रेनिंग में वो सारे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे तो चलिए हम अब आगे बढ़ते हैं कि हमारा इसका जो इंटरफेस है वो कैसा होगा देखिए हम कैसे यूज करेंगे कैसे ओपन करेंगे सिंपल है हम क्या करेंगे Google Analytics को लोगन करेंगे जब आप इस लिंक पर किलिक करेंगे तो आपको एक बिंडो ओपन होके आएगी अगर आप और रेड़ी लोगन है किसी भी अपने जीमेल के एकाउंट चे तो आपको क्या होगा लोगन की जरुवत नहीं पड़ेगी यह आटोमेटिकली आपको लोगन कर देगा तो देखिए जैसे कि मैं और रेडी लोगन था तो यह मेरी वेबसाइट ओपन होके आई तो बाइड डिफोल्ट जब इसे आप ओपन करेंगे जब लोगन है तो आपको यह में डेसबोर द आन्दर को नाम क्या है कॉन फूरिट यो और कुस कर अंदर हमारा जो ब्यूल है गियो का नाम है दierte देखने पको देखर है आगा यहां पर आप यह देखेंगे ई को नोटिफिकेसिशन का होता है कि अगर आपके नेले कोई बनॉर्टिफिकेशन है को यह एक कोई वरं़ें है वो आपको यहां मिलते हैं यहां आप कोई भी हैल्प देख सकते हैं यह आपका जो है एकाउंट का नाम होता है ठीक है आए अब आप हम देखते हैं वन वाइवन करके customization में देखिए customization में क्या होता है customization में चार options हैं आपके पास dashboard, custom reports, saved reports और custom alerts तो अब यह क्या होता है देखिए जब आप analytics को implement कर देते हैं अपनी website पर और आपको कुछ custom report की जरुवत होती है custom report का मतलब होता है कि कुछ तो हमारी by default reports जो कि हम आगे बात करने जा रहे हैं उनका format के बारे में लेकिन कई बार क्या होता है कि हमारे client की requirement होती है कि मुझे session भी चाहिए एक ही report में एक ही screen पे मुझे page view भी चाहिए मुझे job application भी चाहिए मुझे bounce rate भी चाहिए मुझे exit rate भी चाहिए तो यह आप कैसे इसके लिए हम कस्टम report यूज़ करते हैं ऐसी Dashboard का ओता है तो Dashboard में भी हम क्या करते हैं कि dashboard करते हैं Tap Traffic Dashboard में हम भहुत सारी Dimension बहुत सारी matrix ले सकते हैं और dispatch create कर सकते हैं मैं आपको ही सिखाऊगा कि हम डैस्ट》 कैसे बनाते है만 कि सब्सक्राइब करते हैं हम alert को तो कि कल की डेट में किसी वेबसाइट से वाइड डिफोल्ट मेरा कोई कोड डिसेबल हो जाता है ड्यूटी सम प्रोग्रामिंग एरर तो उस केस में क्या होता है मैंने एलर्ट लगा रखाय कि वाइल माई सेसंस और माई विजिट्स विल बी जीरो आई विल गेट एन अलर्ट तो आटोमेटिकली यह इंटीमेट हो जाएगा कि आपकी इस वेबसाइट पर ट्रैफिक जीरो हो गया तो आप उस प्रॉब्लम को जाके रिजॉर्ट कर सकते हैं जिससे कि आपका डेटा लॉ कोई भी विजिटर नहीं है अग्रीट तो रियल टाइम का मतलब है अभी रिएल में आपकी वेबसाइट को कौन विजिट कर दा है तो मैं कहता हूं कि मैंने यहां पर अपनी वेबसाइट को विजिट किया तो मैंने यह लोगिन किया अपनी वैबसाइट का URL और उसके इंडिया में भी अगर आप इसे डिक करेंगे जादा तो नोईडा से देट इस देट करेक्ट इंफरमिशन देट यूजर फ्रॉम जा नोईडा लोकेशन नाव नेश दिखते हैं कि ट्राफिक सोर्स क्या होता है तो ट्राफिक सोर्स इसका क्या था जो मैंने भी बिजिट किय धाया डायरेक्ट थल्क अब दूसरे केस में मैं क्या करता हूं मैं गूईगल ऊपन करता हूं घ्रिक ant गूगल ऊपन करने के वाद में अहां पर लिखता हूं सॉर ऑंटन अर्म मार्ट ऑं मैं किया करता हूं देखक हूं अपार्ट फिम हम पैस किसी और्पेश को for example प्रिपल कंफुरेश्यू ब्लॉग मैं इस लिंक पे क्लिक करता हूँ अब हम देखते हैं कि यह डेटा कैसे आएगा अग्रीट तो आप यह देखिए हमारा क्या गया यह पीज आ दिखाई देगा ब्लॉग और कमफुरेश्यो ब्लॉग डॉट को राइट सिमिलर्ली अगर इसी सेशन में जो मेरा सेशन बना हुआ है अगर मैं कोई इवेंट को हिट करता हूं तो इवेंट कर डिटर यहां आएगा तो मैंने लिंक पे एक मेल टू लगा रखा है वो आपको म अगर कोई कनवर्जन हो रहा है तो रियल टाइम में आप एक कनवर्जन देख पाएंगे तो फ्रेंट यह थी रिपोर्ट रियल टाइम की रिपोर्ट नेस्ट अब हम आगे बढ़ते हैं कि हम बात करते हैं और यह ओडियन्स की टीकिए ओडियन्स में आप देखेंगे वह सारी रिपोर्ट्स हैं ओबर व्यू है एक्टिव यूजर्स हैं लाइफ टाइम बेल्यू है को रोट एनलिस से ओडियन्स है डेमोग्राफिक्स है अच्छा देखिए इसमें कुछ रिपो रवायते एक्टिव हैं तो हम यहां यह देख सकते हैं कि कितने मेल हैं यूजर्स जिनोंग entrar किया है और कितने फीमेल्स हैं यहांसे हम 옛 पता कर सकते हैं अपने जो हरिंस जो हमारी website को कि कि लोकि सबसे जढ़ हमारी website तो इस तरीके के बहुत सारे डेटा हैं तो friends मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इन सारी रिपोर्स को गो द्रोकर ने ठीक है जो जरूरी जरूरी है रहे हैं वह मैं आपको दिखाता हो उसके बाद बहुत सारी रिपोर्टस है इसके अंदर जब आप डीप डलाउन करेंगे उसके डिपमे बनीटर humor किटीन सीच में आपको वहता है पता कि कितने नई उजर्स ने विदिन दा डियुरेशन ऑप दा टाइम जो हमने ले रखा है फूर एक्जामपल आप गोईंग टू सेलेक्ट इट फूर नवंबर ओनली तो अब मुझे यह पता करना कि नवंबर में कितने नई उजर्स मेरी वेब साइट पर है ठीक है तो ऐसा करना है कि जो मेरे रिटर्निंग विजिटर्स है वो भी इंक्रीज हों ठीक है सिमिलरली आप टेक्नोलोजी में देख सकते हैं कि हमारा कौन सा ब्राउजर है कौन सा नेटवर्क है अब आप देखिए मोबाइल बहुत अच्छी रिपोर्ट होती है कि हमारे जो मोबाइ आइस से जो डेटा आ रहा है वो किस किस से आ रहा है तो सबसे ज़्यादा विए ग्रेटिंग डेटा फॉर्म डेस्टॉप देन मोबाइल एंद टेबिट तो इस तरीके कि यह रिपोर्ट आपको ओडियंस के सेक्शन में मिलेंगी आप इसे गोत्रिक कीजिए करके किसी भी रिपोर्ट में अगर आपको ऐसा लगता है कि हाँ आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है यू कन कनेक्ट विद मी नेस्ट आते हैं एक्वेजीशन में हमें समझ में आता है देखिए आपको यहाँ पर चार से पांच ऑप्सन दिख रहे हैं और ट्राफिक गूगल एड्स सर्च से लोग आए पेड आए और गेनिक आए तो देखिए यहां पर यह सारी चीज आपको दिखाए देगी गूगल और गेनिक सर्च से आए हैं डारेक्ट आए हैं शोचल आए हैं रैफरल आए या अधर हैं उसके बाद सिमिलेली सोच मीडियम और रैफरल में भी जग गूगल और गूगल dollars क क्या है यह हमारा देढ़ी खेमपेंच अगर आपने कोई भी एकॉंट लिंक रखाया आपको पूरे डेटै यहां गूगल URL में दिखाई देगा अगर link नहीं कर रखा है तो आपको कुछ नहीं दिखाई देगा नेस्ट है search console अगर आपने search console से इसे link कर रखा है तो आपको search console का जो भी landing page हैं, countries हैं, devices हैं, devices हैं सब आपको दिखाई देगा देखे मैंने कर रखा है, आप यहां से query भी देख सकते हैं कि कौन-कौन सी query है, जो हमारी website के लिए search हो रही है तो आप यह देखे, इस तरीके की queries हमारी website के लिए search हो रही है Google My Business Certification Answers, तो इस तरीके का यह data आपको search console में मिलेगा उसके बाद हम आते हैं, social और campaign में, social में पूरा social media मिलता है campaign में, अगर हम कोई campaign run कर रहे हैं तो मैं एक campaign run कर रहा हूँ, Google Local Listing का जो कि आपको देखेगा गाजियवाद के उससे, तो आप देख सकते हैं, दो users मेरे पास इस campaign से आए हैं ऐसे इसी तरीके के और बहुत सारे campaign आप run कर सकते हैं, जिसका data आपको यहाँ मिलेगा behavior, behavior में हम पूरे content की बात करेंगे कि हमारे site content को, site pages को, website के pages को user कैसे विजिट कर दा है तो जो important report होती है, इसमें वो होती है, all pages की, कि वो कौन-कौन से pages हैं जिसको users ने विजिट किया है, कितने page view बने हैं, कितने unique page view हैं, किस पे कितना average time है और किसका bounce rate कितना है, तो यह report हैं आसानी से आप देख सकते हैं, बहुत आसानी से यह सारी reports को यहाँ पर गोथरो कर सकते हैं तो friends अगर आप यह देखेंगे screen पे, इस section में भी behavior में बहुत सारी चीज़े हैं, landing page है, exit page है, site speed यह भी बहुत अच्छी चीज़ है, कि आपको अपनी site की speed का पता करना है, कि आपकी site की speed कैसी चले है, means जो download time है, average redirection time है, domain look up time है, यह क्या है, यह भी आप report यूज कर सकते हैं, बहुत ही useful होती है आपके business के लिए, तो friends इसके बाद है conversion, conversion में हम goals की बात करते हैं, goals क्यों क आप जो duration है, आप यहां पर कोई भी date range select कर सकते हैं, आप compare भी कर सकते हैं, compare को custom भी कर सकते हैं, किसी भी एक महिने से, दो महिने से, आपको जो भी compare करना है data, वो आप آسानी से यहां पर compare कर सकते हैं, तो अगर आप देखेंगे यहां पर, आपको comparative data मिलेगा, इस data को जब सेक्षन में देखेंगे जहां पर आपको अच्छा ट्राफिक आता है तो वहां पर आपको बहुत ही किलियर पिक्चर होगी क्योंकि दिस इस देटा जो कि हमें मिल लाए कंपेर करने पर तो आप यहां देखिए जब मैंने एक महीने का कंपेर किया तो इस तरीके की कुछ पिक में जो हम बात करेंगे नेस्ट विक में में बात करूंगी सकेयर मैं इसका यहां मैं आपको थोड़ाइस का एड्मिन सेकशन दिखा देता हूँ कि एड्मिन अपर वह सकते हैं तो धेक्र näटें सेक्षन को कर सकते हैं कितने व्यू क्रिएट कर सकते हैं तो इस पर हम डिटेल में डिसकस करेंगे जब मेरी इन मैंनेश्ट वीडियो डिलीज करूंगा तो फ्रेंड्स अगें आई विल रिक्वेस्ट व्यू कि अगर अभी तक आपको ऐसा लगता है कि यह इन्फोर्मेशन यूजफुल तो प्लीज शेयर फीडबेक एड आप मुझे मेरी वेबसाइट पर कनेक्ट कर सकते हैं फॉर्म फिल करके आप मेरे पास अपनी व्यूर्य भेज़ सकते हैं जो भी वियूर्य है मैं आपकी व्यूर्य को जल से जल्द रिजॉल्ब करूंगा आप मेरी वेबसाइट पर यह give your suggestion. Thank you. Thank you very much.